बिजली कटोती से हर कोई परिशान है देश में कई जगा बिजली के कट लग रहे हैं लेकिनों जैन के असलाना गाउ में एक शाम को लगा कट तीन विवाहित जोडों के साथ साथ कई परिवारों के लिए एक बड़ी गलती बनता बनता रहे गया तीन शादियां बत्ती गुल और बदल गई दुलहने नमस्कार आपके साथ मैं देप शिखा और आप देख रहे हैं खबरे अभी तक का सोशल मीडिया हैंडल शादि का लड़ू एक ऐसे चीज़ है जो खाता है वो भी पच्टाता है ऐसा अक्सर कहा जाता है और जिनोंने अभी तक नहीं खाया है शादि का ये लड़ू वो खाने के लिए तरस रहे हैं लेकिन आज हम आपको एक ऐसे वाक्या से रुबरू करवाने जा रहे हैं जहां पर शादि का लड़ू ही बदल गया बिजली गुल हुई और दुलहने ही बदल गई मामला उज्जैन जिले के असलाना गाउं का जहां पर तीन बहनों की शादि हो रही थी और शादि समारों के दौरान बिजली चली गई उस समय कमरे के अंदर मात्रे पूजन चल रहा था ऐसे में दो दुलहों की दुलहने आपस में बदल गई छे मई को बराते आए थी शादि की रस्मों की कड़ी में मात्रे पूजन की रस्म चल रही थी और गाउं में एक आएक बिजली चली गई ऐसे में एक जैसे जोड़े होने के वजह से दुलहनों को दुलहों का पता ही नहीं चला ये दुल्हे ये रसम अलग-लग दुल्हनों के साथ करते रहे जिस कमरे में पूजा हो रही थी महां भी अंधेरा होने से ये गल्ती बनी रही दुल्हनों के घुंगट में होने से भी ये बात किसी को समझना है लेकिन गनीमत रही कि माता पूजन सी रसम दुल्हनों ने अलगलग दुल्हों के साथ आदा की लेकिन फेरे से पहले बिजली आ जाने की वज़े से इस गल्ती का पता चल गया और शादी के फेरे दुल्हनों ने अपने अपने दुल्हे के साथ ही लिए हलांकि इसके बाद सवाल ये खड़ा हो जाता है कि जो बिजली की कट लगातार लगते हैं उससे आम जनता को दिकतों का सामना तो करना ही पड़ता है लेकिन अगर दुलहनी बदल जाती तो जिंदिगी भर होने वाली इस गलती का खामियाजा कौन भुगतता अब मुझे दें इजाज़त और आप बने रहें खबरें भी तक के साथ नमस्कार झाल